नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे channel lion the spiritual secret में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी मुद्रा के बारे में जिससे आप किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं, आइए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं एक ऐसी मुद्रा के बारे में जिससे आप किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी मुद्रा के बारे में जिससे आप किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं, चाहे वह भगवान हो, देवी देवता हो या कोई इंसान हो। इसको तीसरा नेत्र भी बोलते हैं। इसी मुद्रा को लगाकर हम भगवान Suryanarayan को ध्याते हैं, उनका ध्यान करते हैं। इस मुद्रा में आप जिस भी देवी देवता का ध्यान करते हैं, उनका smaran करते हैं, तो उस देवी देवता का आपको आकर्षण प्राप्त होता है। वे देवी देवता आपकी ओर आकर्षित होते हैं। आप किसी भी मंदिर में किसी भी देवी देवता की मूर्ति के सामने इस मुद्रा को कर सकते हैं। इस मुद्रा का नाम है त्रिनेत्री मुद्रा। इसको हम देवदर्शनी मुद्रा के नाम से भी जानते हैं। त्रिनेत्री मुद्रा के द्वारा आप भूत, वर्तमान और भविष्य में होने वाली सभी गतिविधियों को भी देख सकते हैं। इस पूरी दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे इस मुद्रा से ना देखा जा सके। जड़ हो या चेतन हो, ऊर्जा हो या आकाश हो, पाताल हो, जल हो, देव हो या दैत्य हो, इस मुद्रा से कोई भी नहीं बच सकता। विज्ञानी भाषा में इसे Pineal Gland कहा जाता है। इसको छठी इंद्रियां भी कहा जाता है। इस मुद्रा का भोजन है ध्यान। ये मुद्रा ध्यान को अपनी ओर खींचती है। ध्यान रूपी भोजन मिलते ही यह मुद्रा सक्रिय हो जाती है। इस मुद्रा को त्रिनेत्र मुद्रा भी कहा जाता है। त्रिनेत्र को भगवान शिव का तीसरा नेत्र भी कहा जाता है। इस मुद्रा की स्थिति आज्ञा चक्र में है। आज्ञा चक्र जितना एक्टिवेट होगा उसी अनुपात में यह मुद्रा सक्रिय होती जाएगी। पुराणों और वेदों के अनुसार हमारे आज्ञा चक्र में अनंत शक्तियां एवं सिद्धियां निवास करती हैं। वहीं पर यही अनंत शक्तियों में एक महाशक्ति है त्रिनेत्र। इस मुद्रा के द्वारा न केवल देखा जा सकता है, अपितु देखने के साथ साथ सुना अथवा महसूस किया जा सकता है। योग साधकों में यह मुद्रा आज भी प्रचलित है। त्रिनेत्री मुद्रा को करने की विधि।
चलिए जानते हैं इसके बारे में। ज़मीन पर एक आसन बिछा लें और किसी भी ध्यानात्मक आसन जैसे पद्मासन, सुखासन आदि में बैठ जाएं। फिर अपनी आंखें बंद कर लें। अपने ध्यान को एक बिंदु की ओर केंद्रित करें। फिर धीरे धीरे 4-5 बार गहरी सांस लें और छोड़ें। इसके बाद श्वास को सामान्य रूप में चलने दें। इस मुद्रा को लगाने के लिए आपको दोनों हाथों का प्रयोग करना होता है। सबसे पहले दोनों हाथ को मिलाइए और प्रणाम की मुद्रा में आ जाइए। प्रणाम करने के बाद सीधे हाथ की हथेली के पिछले भाग के ऊपर उल्टे हाथ की हथेली का पिछला भाग क्रॉस की अवस्था में रखिए। सीधे हाथ के बीच की दोनों उंगलियों को उल्टे हाथ के अंगूठे से स्पर्श कराएं। सीधे हाथ की छोटी उंगली को उल्टे हाथ की तर्जनी उंगली में फंसा लें। सीधे हाथ के अंगूठे को उल्टे हाथ की दोनों बीच की उंगलियों में फंसा दें। सीधे हाथ की तर्जनी उंगली को उल्टे हाथ के कनिष्ठ की उंगली में फंसा लें। इसके बाद दोनों हाथों के बीच एक नेत्र के जैसा आकार बन जाएगा। यहीं से ध्यान लगाना आप प्रारंभ करें। इस मुद्रा को कभी भी खाली पेट ना करें या तुरंत भोजन करने के बाद ना करें। अगर आपका शरीर बहुत ज़्यादा थका हुआ है तो इस मुद्रा को ना करें। Sadhana के दिनों में ब्रह्मचर्य का पालन करें। अगर ध्यान करते समय सिर में दर्द हो रहा है तो कुछ दिनों के लिए ध्यान बंद कर दें। अगर ध्यान करते वक्त भूत प्रेत या अनचाहे दृश्य दिख रहे हैं तो घबराएं नहीं, उन्हें नज़रअंदाज करते हुए ध्यान करें, क्योंकि हो सकता है यह आपका वहम हो कि अधिक अभ्यास किसी गुरु या किसी आप जानने माने गुरु से दीक्षा लेकर ग्रहण करके ही आप इसके पश्चात इस मुद्रा को अधिक समय तक करें। यह एक ऐसी मुद्रा है जिससे आप भूत, भविष्य और आप बहुत कुछ देख सकते हैं। तो इस मुद्रा को त्रिनेत्री मुद्रा कहते हैं। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जानकारी को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।